Hello and welcome back everyone. दोस्तों, आज मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल छोटा सा वीडियो शेयर करने वाली हूँ। आज हम ग्लास स्टोन को कलर करेंगे जो कि जनरली हम resin art में यूज़ करते हैं। ये देखिए, इस तरह के ट्रांसपेरेंट ग्लास स्टोन्स आते हैं, रेडीमेड भी कलर्ड मिलते हैं, लेकिन आप घर पे अपने मन चाहे कलर में आप इजीली इनको कलर कर सकते हैं। तो आज मैं यही आपके साथ 2-3 डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स शेयर करने वाली हूँ ताकि आप आसानी से अपने घर में ही मनपसंद कलर में इन स्टोन्स को कलर कर सकें।
तो इसके लिए हमें एक पेपर कप चाहिए, कैंडी स्टिक चाहिए और इस तरह के ही अल्कोहल इंक्स आती हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में। आप सबसे बढ़िया तरीका तो इसी को यूज़ करके आप कलर कर सकते हैं। इससे थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट इफेक्ट भी आता है। तो यहाँ पे मैं ब्लू कलर ले रही हूँ, आप अपना मन चाहा कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने थोड़े से ग्लास स्टोन्स को पेपर कप में डाल दिया और इस पर मैंने कुछ अल्कोहल इंक की ड्रॉप डाल दी और इसको मैं इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर दूंगी। आपको जैसा भी लाइट डार्क शेड चाहिए आप उस हिसाब से कलर अपने इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैंने ये कुछ कवर ले लिया है, सीडी पड़ी थी मेरे पास, मैंने उसी को लेके इसको अच्छे से शेक कर दिया और ये देखिए बहुत ही सुंदर सा हमारा ब्लू कलर बन गया है। आप इसे थोड़ी देर के लिए इस तरीके से फैला के रख दें जिससे कि प्रॉपर ड्राई हो जाए। अब हम दूसरे तरीके से कलर करेंगे इन ग्लास स्टोन्स को। तो मैंने यहाँ पे ये देखिए ये माइका पाउडर लिया है जो हम रेजिन में यूज़ करते हैं। डार्क ब्राउन कलर चाहिए था मुझे, या फिर इस तरह का आपके पास जो पर्ल पिगमेंट पड़ा हो रेजिन के लिए ही हम यूज़ लेते हैं, वो मैं यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें हम थोड़ा सा ये मीडियम यूज़ करेंगे जो कि हम जनरली पाउडर कलर में ऐड करने के लिए करते हैं। तो हल्का सा हमें बिल्कुल थोड़ा सा कलर ऐड करना है पाउडर, और इसमें हम ये मीडियम मिला देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा मिलाना है जिससे कि वो कलर अच्छे से ले ले। और इसे हमें बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। अब शेड आप जितना कलर ऐड करोगे उस हिसाब से आपका शेड आएगा। अगर आपको डार्क चाहिए तो डार्क थोड़ा ऐड कीजिए, अगर लाइट चाहिए तो थोड़ा कम कलर यूज़ कीजिए। तो अब मैंने थोड़ा सा इसमें पर्ल पिगमेंट भी ऐड कर दिया है। तो आप ऐसे डिफरेंट डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हो। तो देखिए ये हमारे बहुत ही प्यारा सा शेड बन गया है कॉफ़ी ब्राउन। इसको बस हमें थोड़ी ज़्यादा देर के लिए अच्छे से फैलाना है क्योंकि ये इसमें मीडियम मिक्स हो गया है तो ये थोड़ा सा स्टिकी स्टिकी हो जाता है। तो इसे बहुत ही अच्छे तरीके से आपको फैलाना है, अदरवाइज ये मिक्स होकर ऐसे थोड़ा स्टोन टाइप बन जाएगा। ठीक है, अब एक और तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस बार मैंने पहले से ही ग्लास स्टोन्स को एक पेपर प्लेट में फैला दिया। आप चाहे तो अगर ज़्यादा है तो आप न्यूज़पेपर पे फैला सकते हैं। अब इसे हम गोल्डन कलर से पेंट करेंगे। इसके लिए इस तरह का आप गोल्डन डस्ट ले सकते हो जो जनरली हम काम लेते हैं अपने आर्ट एंड क्राफ्ट में।
इसकी जगह आप चाहे तो ये जो गोल्ड पिगमेंट है रेजिन में जो हम काम लेते हैं, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। आप इस तरह का स्प्रे पेंट भी यूज़ कर सकते हैं जो गोल्डन स्प्रे पेंट आता है, आपको कहीं भी ऑनलाइन या local art and craft store पे ये मिल जाएगा। तो इसे हमें यूज़ करने से पहले अच्छे से शेक करना है और कोशिश कीजिए कि आप ओपन एरिया में करें क्योंकि इसकी गैसेस निकलती है। तो इस तरीके से हमें उस पर स्प्रे करना है, फिर इसको थोड़ा सा मिक्स करना है ताकि नीचे के पार्ट को भी हम फिर से अच्छे से पेंट कर सकें। और फिर से मैं इस पर इस तरीके से गोल्डन स्प्रे कर रही हूँ। ऐसे 2-3 स्टेप में आप करके और इसे भी अच्छे से ड्राई होने के लिए रख दीजिए। तो देखिए इन 3 टेक्निक से मैंने ये मल्टीपल जो स्टोन्स है वो कलर किए हैं। ये मुझे जो चाहिए थे मैंने वही शेड्स किए हैं, ब्राउन, ये टील ब्लू, थोड़ा सा ये जो है डार्क ब्राउन। डार्क और लाइट की क्वांटिटी आप चाहे तो मतलब कलर कितना मिक्स करना है, कम ज़्यादा कलर मिक्स करके आप अपना बना सकते हैं। ये है थोड़ा सा और डिफरेंट शेड है, ब्राउन में ही मैंने थोड़ा सा वाइट मिक्स करके ये किया था। और ये जो गोल्डन जो मैंने आपके सामने ही किया, कितना ही ब्यूटीफुल ये लग रहे हैं स्टोन्स। और ये ट्रांसपेरेंट में क्या होता है जनरली हम जब रेजिन में ऐड करते हैं ना तो पूरा ट्रांसपेरेंट हो जाता है, तो मैंने थोड़ा सा वाइट कलर इसमें ऐड कर दिया। देखिए ये पूरा ट्रांसपेरेंट दिखता है और इस पे हल्का सा मैंने वाइट पिगमेंट ऐड किया अपने ही मेथड से मीडियम मिला के, तो हल्का सा आपको वो जो एकदम ट्रांसपेरेंट होता है वो नहीं होगा, तो आप ये भी ट्राई कर सकते हो। तो कितने आसानी से हमने एक ट्रांसपेरेंट स्टोन को, ग्लास स्टोन को डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में उनको कलर कर दिया, जो कि आप आसानी से कर सकते हो। बहुत ही सुंदर लगते हैं ये शेड्स। आप रेजिन का काम करते हो, आप नॉर्मली आर्ट एंड क्राफ्ट के जो अपने आर्टिकल्स बनाते हो उसमें ये सारे कलर्स आप यूज़ कर सकते हो। तो आपको ये यूनिक आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और देखिए इन स्टोन्स को यूज़ करके brown and white and golden से मैंने ये ब्यूटीफुल सी नेम प्लेट बना ली। तो आप भी इस तरीके से अपने खुद से कलर करके स्टोन्स यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने नहीं किया है, और भी आइडियाज़ के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए see you, take care, bye bye.